नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Daily Newsalysis में। This video series is presented to you by ETHIC IAS। इस वीडियो सीरीज में हम आपके लिए लेकर आए हैं करंट अफेयर्स जो आपके UPSC और स्टेट एग्जामिनेशंस में बेनिफिशियल रहेंगे। आज है 16 नवंबर 2022 और आज हम करने वाले हैं तीन न्यूज़ का एनालिसिस। सबसे पहले हम पढ़ेंगे जी ट्वेंटी समिट के बारे में। ये आपके जीएस के सेकंड पेपर से संबंधित है, इंटरनेशनल इशू है और जीएस के थर्ड पेपर को ध्यान में रखते हुए इकोनॉमी का पार्ट है और प्रीलिम्स एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। दूसरा हम पढ़ेंगे नूशू जो एक सीक्रेट लैंग्वेज है, इसके बारे में। ये आपके जीएस के फर्स्ट पेपर से संबंधित है, कल्चर का पार्ट है, प्रीलिम्स एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। और तीसरा हम पढ़ेंगे नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड्स के बारे में, ये आपके प्रीलिम्स एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस चैनल को subscribe कीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके और आप समय रहते अपने करंट अफेयर का सेक्शन कंप्लीट कर सकें। अब आइए बात करते हैं अपनी पहली न्यूज़ के बारे में। तो देखिए, जी ट्वेंटी समिट जो अभी चल रही है उसके बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। ये समिट बाली इंडोनेशिया में हो रही है। जी ट्वेंटी में जो मेजर एडवांस्ड और एमर्जिंग इकोनॉमीज़ हैं वो इकट्ठा एक समूह बनाती हैं जिसे हम जी ट्वेंटी के नाम से जानते हैं। इसकी टू डे की समिट अभी चल रही है बाली इंडोनेशिया में और ये सेवनटीन्थ एनुअल समिट है। इसका कल्मिनेशन होने वाला है जिसके अंदर कई सारे जो मिनिस्ट्रियल मीटिंग्स हैं वो होंगी, जो हमारे ग्रुप्स हैं जो एक इकट्ठे काम कर रहे हैं पिछले कई सालों से, कितने ही की प्रायोरिटी एरियाज पर, मुख्य एरियाज पर, उसके बारे में यहाँ पर चर्चा होगी। जो 18वीं समिट है वो आपकी अगले साल भारत में होने वाली है और अगले साल इस सितंबर से, इस नवंबर से इस बार जो ये अध्यक्षता है ये भारत के पास आने वाली है जी ट्वेंटी की। अब देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं कि इस 2022 की सेवनटीन्थ समिट का उद्देश्य क्या है, इनका एजेंडा क्या है। इसमें तीन की, की प्रायोरिटीज़ हैं, मतलब तीन मुख्य उद्देश्य हैं इसके। सबसे पहला है ग्लोबल हेल्थ आर्किटेक्चर। इसके अंदर ये इन्वॉल्व है कि जितने भी हमारे पूरी दुनिया भर में हेल्थ से संबंधित जितनी भी हमारी डेलिब्रेशंस हैं उसे मजबूत करना, और ये जो लचीलापन हमारे हेल्थ से संबंधित आर्किटेक्चर में है ग्लोबली पूरी दुनिया भर में, उसको कम करना, एक ऐसा हेल्थ सिस्टम क्रिएट करना जो कि इंक्लूसिव हो, मतलब उसके अंदर सभी ऐसी चीज़ें शामिल हों जो हेल्थ से संबंधित है, वो समानता सभी के लिए बराबर हो और क्राइसिस के लिए बराबर रेस्पॉन्ड करे। क्योंकि इस बार हमने कोविड नाइन्टीन में देखा है कि लगभग सभी कंट्रीज़ का जो हेल्थ स्ट्रक्चर है वो कोलैप्स हो गया था। दूसरा, दूसरा है डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन। इसके अंदर ये ध्यान दिया जा रहा है कि जो ये ग्लोबल इकोनॉमीज़ हैं ये रैपिड डिजिटलाइजेशन पर ध्यान दे रही हैं ताकि फुल पोटेंशियल को अचीव किया जा सके डिजिटलाइजेशन के, और इसे बहुत रैपिडली क्रिएट किया जा सके ताकि आने वाले समय में जो ये सभी D twenty, G twenty nations हैं इनका जो कॉरपोरेशन है ये एक नया लैंडस्केप तैयार कर सके ग्लोबल इकोनॉमी के लिए। तीसरा आपका है सस्टेनेबल एनर्जी ट्रांजिशन, मतलब ये लोग चाहते हैं कि क्लाइमेट चेंजेस को ध्यान में रखते हुए हम आने वाले समय में क्लीन एनर्जी की तरफ अपना झुकाव बढ़ाएं और इस ट्रांजिशन को और भी ज़्यादा तेज करें। इस चीज़ पर इस समिट के अंदर डिस्कशंस किए जा रहे हैं कि हम इसे कैसे तेज कर सकते हैं, क्या मेथड्स हम अडॉप्ट कर सकते हैं। इस समय इस जग, इस ऐसे मुद्दे पर एक ये भी ध्यान दिया जा रहा है कि सब्सटेंशियल इन्वेस्टमेंट किस मुद्दे पर करनी चाहिए जिससे हमें संतोषजनक, अ, रिटर्न मिल सके, ताकि जो हमारा एफर्ट है वो बहुत ज़्यादा फोकस्ड हो। एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाया जाए जो इस तरह की इन्वेस्टमेंट्स पर ध्यान दे और वो ये भी ध्यान दे कि किन मुद्दों पर, किन चीज़ों पर सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट्स की ज़रूरत है, ताकि चीज़ें जो हैं एक अच्छा रिटर्न मिल सके और उसके जितने जो हम चीज़ें चेंज करना चाहते हैं वो रैपिडली हो और जो ट्रांजिशन है वो स्मूथली क्लीन एनर्जी की तरफ हो जाए। दूसरा, इस समय जी ट्वेंटी की इस समिट में स्टेक पर क्या है। देखिए, 2021 की जो समिट हुई थी वो रोम में अक्टूबर में हुई थी। तब से अब तक जो हमारी ग्लोबल इकोनॉमी है वो ख़राब ही हुई है, बेहतर नहीं हुई है। उसका सबसे बड़ा कारण कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक है। जी ट्वेंटी कंट्रीज़ जो हैं वो दुनिया की साठ परसेंट पॉपुलेशन इन्हीं के पास है, जी ट्वेंटी कंट्रीज़ के पास। अगर हम बात करते हैं वर्ल्ड जीडीपी की तो एट्टी परसेंट का जो योगदान है वो जी ट्वेंटी कंट्रीज़ देती हैं। वर्ल्ड एक्सपोर्ट की जब हम बात करते हैं तो सेवेंटी फाइव परसेंट का योगदान जी ट्वेंटी कंट्रीज़ का होता है। तो ग्लोबल ग्रोथ इंजन में ये एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं जी ट्वेंटी जो नेशंस हैं। हालांकि ये मानना है कि जो जी ट्वेंटी कॉन्स्टिट्यूएंट कंट्रीज़ हैं ये सबसे ज़्यादा लॉस इन्होंने ही सफ़र किया है कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक में, और इनमें भी सबसे ज़्यादा जो लॉस में कोई कंट्री रही है तो वो है भारत। भारत ने लगभग चौदह परसेंट का टोटल आउटपुट ऑलमोस्ट लॉस किया है इस बार कोविड नाइन्टीन की वजह से। अब देखिए इस बार इनके प्रोस्पेक्ट्स जो हैं वो क्या है, क्या ऐसा आशा की जा रही है इस बार की समिट से। तो सबसे पहले जो रशिया और यूक्रेन, रशिया ने यूक्रेन पर इन्वेजन कर रखा है, इस समय जो इनका युद्ध चल रहा है उसकी वजह से हमारी जियोपॉलिटिकल अनसर्टेनिटी बनी हुई है और यही एक बहुत बड़ा कारण है जिसकी वजह से इन्फ्लेशन इस समय अपने पीक पर है। इसके बाद वेस्ट ने कई सारे सैंक्शंस लगा रखे हैं जिसकी वजह से इस इन्फ्लेशन को और भी ज़्यादा हवा मिलती है और ये और भी तेज़ी से बढ़ रहा है। अब जब ये हाई इन्फ्लेशन है काफ़ी लंबे समय से लगातार सिर्फ बढ़ता ही जा रहा है, इसकी वजह से जो परचेजिंग पावर है कई सारी कंट्रीज़ की वो बेहद ज़्यादा घट गई है, जिसकी वजह से जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो बहुत ही घिसटती हुई सी नज़र आ रही है और लगभग ना के बराबर ही चल रही है ग्लोबल लेवल पर अगर हम बात करते हैं। दूसरा जो रेस्पॉन्स है हाई इन्फ्लेशन की वजह से सेंट्रल बैंक्स ने अपनी कंट्रीज़ के अंदर जो इंटरेस्ट रेट्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दिए हैं ताकि इन्फ्लेशन को कंट्रोल किया जा सके। इसकी वजह से जो इकोनॉमिक एक्टिविटी है वो बेहद ही कम हो गई है। अब कई सारी मेजर इकोनॉमीज़ ऐसी हैं जिनके अंदर आपस में तन मतलब ऐसा माना जा रहा है कि वो रिसेशन फेस करने वाली हैं, जैसे कि यूएस और यूके। और इसका एक मुख्य कारण ये भी है कि देखिए जैसे यूरो जो है, यूरो में एक स्लो डाउन देखने को मिला है। यूरो कंट्रीज जो है यूरोपियन नेशंस के अंदर, इनकी इकोनॉमी के अंदर आप कह सकते हैं कि एक होल्ट सा लगा हुआ है, इकोनॉमी एक जगह रुकी हुई है, बढ़ नहीं रही है। अगर हम बात करते हैं तीसरे में चाइना की, तो चाइना एक मेजर इंजन है ग्लोबल ग्रोथ के लिए, क्योंकि ये बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है और इसके अंदर भी एक शार्प डेक्लाइन देखने को मिला है, स्लो डाउन हो गई है इनकी इकोनॉमी और ये स्ट्रगल कर रहे हैं इस समय। और सबसे ज़्यादा स्ट्रगल चाइना के अंदर कोई अगर सेक्टर कर रहा है तो वो है इनका रियल स्टेट, ये बिल्कुल क्राइसिस की स्थिति में है। लास्ट जो हमारी वर्ल्ड इकोनॉमी है वो इस समय जियोपॉलिटिकल रिफ्ट के अंदर है, मतलब जो कंट्रीज़ हैं वो आपस में टेंशन्स बनी हुई हैं, यूएस और चाइना के बीच जैसे टेंशन बनी हुई है, ये दो बहुत बड़ी इकोनॉमीज़ हैं हमारी दुनिया की। और इस समय यूके के ब्रेक्सिट की वजह से यूरोपियन नेशन से बाहर निकलने के बाद जो ट्रेड है उसके अंदर भी कमी देखी गई है। देखिए इस समय इन चीज़ों के क्या सॉल्यूशंस हो सकते हैं और जो हम उम्मीद कर रहे हैं इस बार की समिट से, तो इस बार कई सारी चीज़ें जो हैं वो अनसर्टेन हैं, जिसके अंदर जो दो मेन एस्पेक्ट जो कि अनसर्टेन है जिन पर ध्यान दिया जा रहा है वो क्या है। सबसे पहला तो जी ट्वेंटी कंट्रीज़ जो हैं अगर ये एक साथ आगे बढ़ती हैं, ये बहुत ज़्यादा तेज़ी से आगे बढ़ सकती हैं अगर ये एक साथ आगे बढ़ें। दूसरा, ऐसी ग्रोथ के लिए हमें पीस की ज़रूरत है। अगर ये जितनी भी जी ट्वेंटी कंट्रीज़ हैं अगर ये सभी एक दूसरे के साथ पीस से, सद्भाव से चलती हैं, तो ये आने वाले समय में इस परेशानी को बहुत ज़्यादा आसानी से कवर कर जाएंगी। जो हमारे लीडर्स हैं उनके पास एक अपॉर्चुनिटी है कि वो एक कॉमन ग्राउंड ढूंढें और एक ऐसी पॉलिसी का लैंडस्केप बनाएं, एक ऐसी पॉलिसी बनाएं जिससे सभी कंट्रीज सद्भावना से एक दूसरे के साथ आगे बढ़ें, इस ग्रोथ में एक हिस्सा लें। देखिए इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का ये कहना है कि जो हमारी ओवर आर्चिंग प्रायोरिटी है पॉलिसी मेकर्स की कई मुख्य इकोनॉमीज़ के अंदर, वो इस समय ये है कि हम अपने इकोनॉमी के अंदर प्राइस की स्टेबिलिटी लेकर आएँ, जो हमारे यहाँ पैसे की प्राइस की जो फ्लक्चुएशंस बनी हुई है उसको स्टेबल करें, ताकि जो हमारा डेब्ट का लेवल है उसको भी कम किया जा सके और जो मोस्ट वनरेबल कंडीशन में लोग हैं उन्हें प्रोटेक्ट किया जा सके। एक मुख्य कारण ये भी है कि जो एक्सटर्नल रिस्क हैं उन्हें भी केयरफुली मॉनिटर ताकि फिर हम कर सकते हैं। सेकेंडली I N F, I M F का ये कहना है कि जो जी ट्वेंटी नेशंस हैं इन्हें इस समय एक जॉइंट एक्शन बनाने की ज़रूरत है ताकि एक मजबूत, टिकाऊ और बैलेंस्ड इंक्लूसिव रिकवरी हो सके ग्लोबल इकोनॉमी की। अगर हम बात करते हैं ट्रेड की, तो जी ट्वेंटी लीडर्स को इस समय ज़रूरत है पुश करने की ताकि एक ज़्यादा खुला, स्टेबल और ट्रांसपेरेंट रूल बेस्ड ट्रेड हो सके, ताकि जो इस समय ग्लोबल शॉर्टेजेस बनी हुई है सामान की उसको कंप्लीट किया जा सके। और आखिरकार ये मेंशन किया गया है जो तीन प्रायोरिटीज़ बाली समिट के अंदर है वो है कि इस समय आप जो रिकवरी रिक्वायरमेंट है उसे ड्यूरेबल बनाएं ताकि वो लंबे समय तक टिक सके और मल्टीलेटरल एक्शंस लिए जाएं क्लाइमेट से संबंधित, डेप्ट से संबंधित जो आपका टैक्सेशन पॉलिसीज़ है और पेंडेमिक की प्रिपेयर्डनेस से संबंधित, क्योंकि ताबी ताकि अगर दोबारा हम कोई ऐसी सिचुएशन झेलते हैं तो हम उससे जल्दी उभरने की स्थिति में आएँ और दोबारा इकोनॉमीज जो हैं वो इतनी ज़्यादा बुरी हालत में ना जाएँ। अब हम बात करते हैं अपनी दूसरी न्यूज़ के बारे में। तो देखिए, एक नई सीक्रेट लैंग्वेज के बारे में पता चला है जिसका नाम है नोशु। इसके बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। ये एक 400 साल पुरानी स्क्रिप्ट है जो इसलिए इन्वेंट की गई थी ताकि जो महिलाएं हैं वो आपस में एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट कर सकें और मैन जो हैं बेसिकली वो इसे अंडरस्टैंड ना कर पाएँ। आज के समय पे इसका एक बहुत महत्वपूर्ण सिग्निफिकेंस है। इसकी मुख्य बातों में के बारे में अगर हम जानते हैं तो देखिए, इनिशियली जब ये लैंग्वेज लिखी गई थी, ये ग्राउंड पर लिखी गई थी राख का इस्तेमाल करते हुए या फिर टी ब्रांचेस का इस्तेमाल करते हुए। इस स्क्रिप्ट को बाद में जैसे फोल्डिंग फैंस रहते हैं, जो पंखे मोड़ दिए जाते हैं, इसे उस पर लिखा गया। जो रुमाल है उस पर जो एम्ब्रॉयडरी होती है उसमें इस भाषा का इस्तेमाल किया गया ताकि वुमेन्स जो है एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट कर सकें। बाद में ये जो लैंग्वेज है ये पोएट्री के रूप में इवॉल्व हुई और मुख्य रूप पे इसका कारण यही था कि वुमेन्स एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट कर सके और आदमियों को इसका पता ना चले कि ये क्या बात कर रहे हैं। नोशु जो कि एक सीक्रेट लैंग्वेज है, ये चाइना के हुआन प्रोविंस के अंदर इन्वेंट हुई थी, क्योंकि वहाँ की जो पीजेंट्स थे जो कि सेल्यूडेड विलेजेस डील्स के अंदर थे, जो बहुत ही एकांतवास में रहते थे और ऐसी कंडीशंस में रहते थे कि उनके जो पैर है वो बंधे रहते थे और वो अपने चैम्बर रूम्स के अंदर ही स्थित थे, मतलब उन्हें वहीं पर एक जगह बांध कर रखा जाता था। तो ये इसलिए था ताकि ये बाहर महिलाओं से कम्युनिकेट कर सकें। इस समय अगर हम बात करते हैं जो नीशु, नोशु ये लैंग्वेज है, ये as a cultural artefact preserve करी गई है, लेकिन जो प्रैक्टिशनर हैं जो इसे अभी भी फॉलो करते आ रहे हैं, ये उनके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। अब हम बात करते हैं अपनी तीसरी न्यूज़ के लिए। तो ये एक ओडिशा स्पेशल न्यूज़ है। देखिए, इस समय नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड्स जो हैं ये लोन अनाउंस कर दिए गए हैं। ये अर्जुन अवार्ड दिया गया है ओडिशा के hockey player Deep Grace Ekka ji को। Ministry of Youth Affairs and Sports ने अनाउंस किए हैं नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड 2022। और जो हमारे हॉकी प्लेयर हैं जो ओडिशा से हैं जिनका नाम है दीप ग्रेस एक्का, इन्हें मिला है प्रेस्टिजियस अर्जुन अवार्ड। मुख्य बातों में अगर हम मुख्य बातों में अगर हम जाएं तो एक्का जी जो हैं ये 24 अदर स्पोर्ट्स पर्सन में से एक हैं जिन्हें कई सारे डिसिप्लिन से संबंधित नॉमिनेट किया गया था अर्जुन अवार्ड के लिए। ये जो अवार्ड इन्हें मिला है ये इन्हें प्रेसिडेंट से प्रेसिडेंट इन्हें सम्मानित करेंगे इस अवार्ड से। एक और फंक्शन ऑर्गेनाइज किया जाएगा राष्ट्रपति भवन में 30 नवंबर 2022 को, उस समय इन्हें इस अवार्ड से नवाजा जाएगा।
मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2022 भी इस समय अनाउंस कर दिए गए हैं और ये मिला है शरद कुमार अर्चंता को, जो कि टेबल टेबल टेनिस से संबंधित हैं। ये कई सारे अवार्ड हैं और अनाउंसमेंट की गई है इस समय, जैसे अर्जुन अवार्ड के लिए outstanding performance sports and games में 2022 के, जैसे ये दीप ग्रेस इक्का है, इन्हें हॉकी में मिला है, सीमा पूनिया को एथलेटिक्स में, एल ढोसे पोल को एथलेटिक्स में, अविनाश मुकुंद साबले को एथलेटिक्स में मिला है, Lakshya Sen badminton, Pranay H S badminton. तो ये सभी उन खिलाड़ियों के नाम हैं जिन्हें ये अर्जुन अवार्ड से नवाजा गया है। इसी के साथ साथ पैरा बैडमिंटन में भी दो खिलाड़ियों को मिला है, जो कि है तरुण ढिल्लों जो पैरा बैडमिंटन से हैं, और आपके स्वप्निल संजय पाटिल, ये इन्हें भी पैरा स्विमिंग के अंदर मिला है। उसके बाद आपके जर्लिन अनिका, जिन्हें डेफ बैडमिंटन के अंदर मिला है। द्रोणाचार्य अवार्ड भी अनाउंस कर दिए गए हैं आउटस्टैंडिंग कोचेस के लिए स्पोर्ट्स और गेम्स के अंदर। तो रेगुलर कैटेगरी में आर्चरी के लिए मिला है जीवनजोत सिंह तेजा को, बॉक्सिंग के लिए मिला है मोहम्मद अली कमर को, और पैराशूटिंग में मिला है सुमा सिद्धार्थ शिरूर को, रेसलिंग में मिला है सुजीत मान को। लाइफ टाइम कैटेगरी के लिए क्रिकेट में मिला है दिनेश जवाहर लेड को, फुटबॉल के फुटबॉल में मिला है बिमल प्रफुल्ल घोष को, रेसलिंग में राज सिंह जी को मिला है। जब हम बात करते हैं Dhyanchand award for life time achievement की, तो एथलेटिक्स में ये मिला है अश्वनी अकुंजी को, हॉकी में मिला है धर्मवीर सिंह को, कबड्डी में मिला है बी सी सुरेश को, और पैरा एथलेटिक पैरा एथलेटिक्स में ये मिला है नीर बहादुर गुरुंग को। तो ये सभी अवार्ड्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि एग्जाम्स में अक्सर ये पूछ लिया जाता है कि कौन सा अवार्ड किसे मिला है और किसे किस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। वीडियो आपको कैसे लगी इसके बारे में कमेंट डाउन जरूर कीजिएगा। अगर आपके कोई सजेशंस हैं या आपके कोई डाउट हैं या आप चाहते हैं कि किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट पर हम आपके लिए कोई वीडियो बनाएं जिससे आपके डाउट्स क्लियर हो सके, तो वो भी आप हमें कमेंट्स में बता सकते हैं। बाकी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइए ताकि आपको ये रिच कंटेंट इसी ही पेज पर रेगुलर मिलता रहे। धन्यवाद।